कहते हैं भगवान की पूजा अर्षना शिद्दत से करो तो हर मनो कामना पूर्ण होती है ऐसा ही एक द्रश्य महेश अगरवाल के घर देखने को मिला जहां भगवान शिरी कृष्ण के बाल स्वरूप ठाकुर्जी की मूर्ती दूद्पिती नजराई इसकी जानकारी मिलने के साथ ही बड़ी संख्या में श्रदालू खटोला पोल घीमंडी में किराए के मकान में रहने वाले महेश अगरवाल के घर पहुंच रहे हैं महेश अगरवाल का कहना है कि उनकी बहु पिछले दो साल से एक बालक की तरह ठाकुर्जी के सेवा में जूटी है और उन्हें निला दुला कर और खान पान का ध्यान रगती है आज सुबह जब उन्होंने ठाकुर्जी को कटोरी चम्मत से दूद पिलाया तो वह उसे पीते हुए नजर आए और धीरे धीरे करके उन्होंने पूरी कटोरी खत्म कर दी इसके बाद उन्हें दौबारा दूद पिलाया गया तो यह सिलसिला लगातार जारी रहा जो की आश्चेर यही नजर आ रहा है इस सूशना पर आसपास के कई लोग उनके घर पहुंच रहे हैं और ठाकुर्जी के दर्शन कर रहे हैं उन्हें दूद पिला रहे हैं यह अजमेर में पहला मौका नहीं है इस से पहले भी अलग-अलग इस्थानों पर इस तरह आस्था से जुड़ी खमरे सामने आई है जहां भगवान द्वारा अपने भक्तों को अलग-अलग स्वरूप में यह दर्शाने का प्रियास किया गया कि वह हर इस्थान पर मौजूद है अज अधियोग भी लगाया फिर इस राद दूद आया तो दूद प्लाने पर के तो हमेसा दूद गिरता था आज दूद पिलाया तो दूद पे रहा नहीं तो फिर मम्मी को मैं ने बुलाया कि देखिए ठाकोर जी दूद पी रहे तो पिलाया हाँ जब से स्वां लगे वे वे ये दो साल हो से हैं जिसी आप सेवा जिसे एक छूटे बच्चे को करते हैं वैसे कते हैं वे आज वी नहां भी हां सभी आएं हां सब भी आया है हां भी साम को भजन भी करवाएंगे सुबह भी हुआ है अभी साम को भी भजन करेंगे वंदनागरवाल यह इसी घर में मैं किराय पे रहती हूं मैं यहां एक किराय के मकान में रहता हूं गीमंडी खटोला पॉल है और प्लस मेरे बहु शुबह साड़े दूद पिलाने के लिए बहुग लगाने के लिए दूद ले गई थी तो मैंने तो इसको यह का कि दूद का भूग लगा जब मेरे को देदरना मैं पीलूंगा रोजय अब इता कंटेंडिस दूदी पेने ठाक उड़ती आज पड़ोस वाले खूब आगे खूब दर्शन कर रहे हैं तो इसा महूल लगा बहुत बढ़िया महूल है और बहुत बढ़िया कुशी है अपने गनवाई त्ट्ने सालों जा पूज़ा पूज़ा जो आज यहां आज यहां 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 मताया है मैं शक्रवल